गुड इवनिंग। कल की क्लास में हम बीच में रोक दिए थे और ये लास्ट पार्ट रहेगा पोर्टफोलियो का। नो डाउट कि समय ज़्यादा लगेगा। एक तो पहला जो पार्ट था उसमें हमने सारी बातें मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी पे किया था। उसके बाद हम पहुँच गए थे कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल और सीएपीएम में हम लोगों ने एक इक्वेशन पढ़ा था R F plus R M minus R F into beta. ठीक। उसके बाद प्रॉब्लम आई थी बीटा कैलकुलेशन में। तो बीटा कैलकुलेशन के हमने चार फॉर्मूले पढ़े। ठीक है सर, सभी से आंसर एक ही आएगा। दो साल का रिटर्न दिया तो फॉर्मूला क्या लगना है और दो से ज़्यादा साल का रिटर्न दिया तो रिग्रेशन एनालिसिस से फॉर्मूला क्या बनेगा वो हमने कर बीटा मैनेजमेंट पढ़ा नहीं, उसके बाद बीटा ऑफ पोर्टफोलियो पढ़ा कि पोर्टफोलियो का बीटा कैसे निकाला जाता है। उसके बाद बीटा मैनेजमेंट पढ़ा, ठीक है। तो अब आगे चल रहे हैं हम लोग और हम रुक गए थे शायद, और अब बात यहाँ पर आके कल मैंने क्लास रोक दिया था। और बात किसकी हो रही है? बात ये हो रही है अल्फा कैलकुलेशन की। अल्फा कैलकुलेशन ये समझना है, ठीक। हालाँकि ये वो वही अल्फा है जो जेंसन अल्फा आप कहाँ पढ़ोगे, म्यूचुअल फंड में पढ़ोगे, पर कुछ समझाना जरूरी है इसलिए अब सुनोगे ध्यान से। यहाँ से कंफ्यूजन क्रिएट होता है बच्चों को, सुनोगे ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है सर। समझा दो एक बार, मैं एक बार समझा ही देता हूँ। ये आपकी कंपनी, ठीक है जी सर, और ये हो आप, और कंपनी का जो बीटा है, बीटा है, बीटा मतलब होता है रिस्क, उसको देखकर आपने निकाला required rate of return. Required rate of return, required rate of return का मतलब सर हम तो एक्सपेक्टेड रिटर्न बोलते थे। हाँ, सीएपीएम के हिसाब से जो रिटर्न निकलता है उसको आप एक्सपेक्टेड रिटर्न भी बोलते थे, बहुत अच्छी बात है। लेकिन क्योंकि अब हमको कंपैरिजन करना है तो अब मैं इसको कुछ और बोलना स्टार्ट कर रहा हूं। अब सुनना ध्यान से, कंपनी में जितना रिस्क है उस रिस्क को देखते हुए हमने निकाला हमने कि यार इस कंपनी से हमें कितना चाहिए, तो हमने कौन सा इक्वेशन लगाया, हमने सीएपीएम इक्वेशन लगाया और सीएपीएम से हमने निकाला रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न या एक्सपेक्टेड रिटर्न भी बोल दो, कोई दिक्कत नहीं। और करीब करीब बीटा देखते हुए हमने निकाला पंद्रह परसेंट कि यार हमको फिफ्टीन परसेंट चाहिए ही चाहिए, ठीक। और हमें इस कंपनी से उम्मीद है कि ये हमको कमा कर देगी। हमें बीटा देखते हुए हमें चाहिए कितना, पंद्रह परसेंट, पर प्रोबेबिलिटी के हिसाब से या पास्ट ईयर्स के हिसाब से हमने रिटर्न निकाला और वो रिटर्न निकला यार सिक्सटीन परसेंट मिलेगा। जो इकोनॉमी दिख रही है, जो रेसेशन बूम इस तरह से प्रोबेबिलिटी दिख रही है, उस हिसाब से हमने रिटर्न निकाला तो रिटर्न कितना निकला है, सोलह परसेंट। It means sir ये टोटल रिस्क को देखते हुए कि हाँ कोई सिस्टमेटिक रिस्क नहीं, कोई अनसिस्टमेटिक रिस्क, टोटल हमको कुछ साल का रिटर्न दिया होगा, चार पांच साल का, तो उसका एवरेज किया, या तो क्या दिया होगा, या तो प्रोबेबिलिटी दिया होगा, उससे मल्टीप्लाई किया तो एक्सपेक्ट रिटर्न मतलब हमको रिटर्न मिलेगा पास्ट को देखकर या इकोनॉमी को देखकर हमें मिलेगा सोलह परसेंट। पर इसमें जितना बीटा है, जितना रिस्क है, उसके हिसाब से तो हमको चाहिए फिफ्टीन, हमको चाहिए फिफ्टीन, हमको मिलेगा सिक्सटीन। बताइए कि हमें इस शेयर्स में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए? आराम से सोच लो। बीटा सीएपीएम के हिसाब से जो आप निकाल रहे हो वो उसको बोल रहा हूं मुझे कितना चाहिए सर, तो इसको आप क्या नाम देंगे? इसको हम केईबी नाम दे सकते हैं, इसे हम आरईबी नाम दे सकते हैं। आरईबी बोलते हैं, केई बोलते हैं, R E K E, cost of equity. भाई कंपनी के लिए तो cost of equity. R E का मतलब रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, हमें चाहिए पंद्रह, मिलने वाला है सोलह, सर लगा लेना चाहिए, यस। क्या हमें स्टॉक खरीदना चाहिए? यस। तो सर ये जो स्टॉक है ये सस्ता है कि महंगा है? सर सस्ता है, हमें चाहिए पंद्रह, मिलने वाला है सोलह, हम खरीद क्यों रहे? क्योंकि सस्ता है। और ऐसे स्टॉक को बोलते हैं अंडर प्राइस्ड। अंडर प्राइस्ड का मतलब क्या हो गया? सस्ता, अंडर प्राइस्ड। और कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है सर? One percent. One percent का नाम होता है अल्फा। अच्छा सर, वन परसेंट का मतलब अल्फा। अल्फा का फॉर्मूला क्या बन जाएगा सर? अल्फा का फॉर्मूला है ई आर माइनस के ई या E R minus R E, ये अल्फा का फॉर्मूला है। और अल्फा पॉजिटिव है मतलब गेन हो रहा है यार, ई आर माइनस के ई जितना चाहिए उससे ज्यादा मिल रहा है, that's it.
तो अल्फा, सर अल्फा तो हमने स-, और भी पढ़ा ना यार, कल के लेक्चर जब आपने खत्म किया तो आपने अल्फा के बेटे वो वाला अल्फा कैरेक्टरिस्टिक लाइन का है वो वहीं यूज होता है, उसको भूल जाइए। यहाँ कभी भी अल्फा मांगेगा तो अल्फा का मतलब यही होगा, ठीक है, ठीक है। तो यही चीज आपको समझना पड़ेगा और वही मैंने यहाँ लिखवाया है। लिखा है following steps are applied to calculate alpha. सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा सर? हमें ई आर निकालना पड़ेगा। यस, किसके हिसाब से ई आर निकालना पड़ेगा सर? हमें एमपीटी के हिसाब से ई आर निकालना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हमें क्या निकालना पड़ेगा? आर ई निकालना पड़ेगा, require of rate of return. Yes, के ई निकालना पड़ेगा। किसके हिसाब से निकालना पड़ेगा? सी ए पी एम के हिसाब से निकालना होगा। और एक बार ई आर निकल गया, के ई निकल गया, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या आ जाएगा? इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस आएगा उसको बोला जाता है अल्फा। इन दोनों के बीच का डिफरेंस की बात नहीं कर रहा हूं, कभी भी अल्फा निकालने का फॉर्मूला वही बनेगा, ई आर माइनस के ई। और अगर हम ज्यादा कमाने वाले हैं, ज्यादा कमाने वाले या ज्यादा कमा लिया, कुछ भी हो सकता है, it means जितना चाहिए था उससे ज्यादा मिलने वाला या मिल गया है, तो यार अच्छी बात है, ये तो अल्फा पॉजिटिव है। अल्फा पॉजिटिव है तो हमें खरीद लेना चाहिए। और ऐसा स्टॉक क्या कहलाएगा? अंडर प्राइस। इसको अंडर प्राइस कर लेना, सस्ता है। पर जितना कमाने वाले थे उससे भी जितना हमें चाहिए था उससे तो हम कम ही कमा रहे हैं, तो अल्फा नेगेटिव है। अल्फा नेगेटिव तो नहीं खरीदना चाहिए ये, क्योंकि स्टॉक ओवर प्राइस्ड और E R is equal to K E तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हालांकि, आ, आंसर होना चाहिए, खैर, पर मेरा ओपिनियन यहाँ काम नहीं आएगा, बात खत्म। तो देखिए एग्जाम्पल नंबर 19, यस एग्जाम्पल नंबर 19 में क्या लिखा हुआ है? आर एफ लिखा हुआ है, आर एम लिखा हुआ है, बीटा लिखा है, सी ए पी एम के हिसाब से। यार ये तो टाइम पास हो गया, ठीक। सी ए पी एम के हिसाब से के ई कितना आया? 15%। अगर एमपीटी के, सॉरी 12%, अगर एमपीटी के हिसाब से होता 15% तो अल्फा बदलो सर, 15 माइनस 12 3, और अल्फा पॉजिटिव है तो स्टॉक खरीद लेना चाहिए, इसका मतलब हमारा स्टॉक अंडर प्राइस्ड है, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर 10 अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10 अच्छा क्वेश्चन है, एक बार देखें। Yes, the following information is available in respect of security X. Equilibrium return दे रखा है 15%, मतलब सर ये एक्सपेक्टेड रिटर्न बोल सकते कि बोल सकते, या आर ई निकला है, पता नहीं क्या है। एक्सपेक्टेड रिटर्न लिखा है, लिखा है कि आर ई लिखा है। चलो इक्विलिब्रियम रिटर्न का मतलब क्या है यार? ई आर है कि, कि आर ई है या ई आर है कि के ई है? इक्विलिब्रियम का मतलब ये हो गया कि जितना ई आर है उतना ही आर ई या फिर उतना ही के ई है। E R is equal to R E. तो आप इसको ई आर बोल दो या फिर इसको के ई बोल दो। एक बात समझने की, जो हम सी ए पी एम के हिसाब से रिटर्न निकालते हैं उसी के बराबर हमारा एम पी टी के हिसाब से रिटर्न है। ठीक है, तो सर इसको हम के ई भी बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। आर एम दिया हुआ है, आर एम दिया हुआ है, आर एम सात percent treasury bond trading at dollar एक सौ चालीस, covariance of market return and security return, covariance दिया और कोरिलेशन भी दिया। मांग क्या रहा है sir? You are required to determine standard deviation of market और standard deviation of security. Standard deviation of market, एक बात बताऊं, बीटा निकाला जा सकता है क्या? अगर बीटा निकाला जा सकता, सुनना ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूं सर, कोवेरियंस दिया और कोरिलेशन दिया, बीटा का कुछ फॉर्मूला होता था सर, क्या होता था बीटा का फॉर्मूला? सर बीटा का फॉर्मूला होता था, बीटा निकालना ही क्यों, मैं बता रहा हूं ना, कुछ बीटा का फॉर्मूला होता था, standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट, और एक होता था सर, बोलो, कोवेरियंस एक्स और मार्केट है ना यार, हाँ सर, और standard deviation of market square. तो इससे होगा क्या, अगर हमें कोवेरियंस पता है जो कि पता है हमको, अगर हमें बीटा भी पता है जो कि पता लगाया जा सकता है, तो उसकी मदद से sir standard deviation of market निकल सकता है। बिल्कुल सही, काम हो सकता, करेगी काम। पर बीटा कैसे नहीं, पहले बीटा पता तो होना चाहिए। तो बीटा के लिए हमको सीएपीएम इक्वेशन लगाना पड़ेगा, और सीएपीएम इक्वेशन के लिए हमें एक तो चाहिए R F plus R M minus R F into beta is equal to E R, ये चाहिए, और ई आर तो दिया है पंद्रह परसेंट। स्टडी मैट का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है इसलिए टाइम लगा रहा हूं। ई आर दिया है पंद्रह परसेंट, बोलो हाँ हाँ ठीक है सर, ई आर दिया है पंद्रह परसेंट। आगे क्या करना है, ई आर मालूम है हमको, ठीक है, आर एम मालूम है क्या? हाँ सर आर एम भी मालूम है, आर एम भी पंद्रह परसेंट है। अगर सर ई आर पंद्रह परसेंट है, आर एम भी पढ़ा तो बीटा वन हो गया ना यार, हो तो गया, थोड़ा टाइम तो ले लीजिए।
फॉर्मूले में पुट करके। समस्या है आरएफ पता लग जाए तो आरएफ तो दिया है ना सर सात परसेंट, नहीं ना बेटे, यही गलती होनी है आपसे, यही एकमात्र जगह गलती होगी। आरएफ सात परसेंट नहीं आएगा। मतलब सर, मतलब बेटे ऐसा है seven percent treasury bond trading at dollar one forty. इसका मतलब समझने की कोशिश करना, बॉन्ड जो ट्रेड हो रहा है वो हो रहा है डॉलर एक सौ चालीस पर, पर बॉन्ड का पे जो हमको मिलेगा सात परसेंट वो एक सौ चालीस पे नहीं मिलेगा, वो बॉन्ड के फेस वैल्यू पर मिलेगा। और हम यहाँ एज्यूम कर रहे हैं कि जो फेस वैल्यू है वो डॉलर हंड्रेड होगा, तो डॉलर हंड्रेड पे हम कमा रहे हैं सात परसेंट, तो डॉलर सेवन, तो इफेक्टिव डॉलर सेवन मिलेगा हमको, लेकिन वो किस पे मिलेगा, एक सौ चालीस डॉलर, क्योंकि यार एक सौ चालीस डॉलर लगाकर मुझे सात डॉलर ही तो मिलने वाला है। तो उस हिसाब से आरएफ कितना आ गया, पांच परसेंट। एकमात्र अगर इस क्वेश्चन में कहीं गलती होनी है तो यही होनी, इसके अलावा गलती हो ही नहीं सकती। ठीक है, उसके बाद तो क्या है, उसके बाद it means भाई इस पे फोकस करोगे एग्जाम में जाने से पहले, गड़बड़ मत कर देना, ये काम की चीज है फाइव परसेंट। ठीक है, चले उसके बाद क्या निकालेंगे, बीटा। जब सब चीज पता है तो बीटा आ गया वन, अगर बीटा आ गया वन तो इधर वन रख देंगे, इसके बाद तो काम हो जाएगा। वन रख दिया, ये मालूम है तो फिर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट पता लग गया, फिर बीटा का दूसरा फॉर्मूला लगाया तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी पता लग गया। ठीक है जी सर, एक सेकंड, चलो जी आगे चले। यस, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये भी क्वेश्चन अच्छा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखें क्या लिखा है। ट्वेंटी नाइन देखा, assuming that shares of ABC Limited and XYZ Limited are correctly priced. शब्द लिखा है करेक्टली प्राइस, फोकस करना भाई, अच्छा क्वेश्चन है। करेक्टली प्राइस का मतलब क्या होता है सर? करेक्टली प्राइस का मतलब होता है जो ईआर है वही केई है। According to capital asset pricing model, the expected return from and beta of these shares are as follows. ABC XYZ beta दिया हुआ, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है। You are derived, you are required to derive, क्या करना है हमको, सिक्योरिटी मार्केट लाइन डिराइव करना है। कहाँ का क्वेश्चन है ये? स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है। It means हमें, अ, सीएपीएम का हमें फॉर्मूला मालूम है, E R is equal to R F plus M R P into beta.
पहले हम साइमल्टेनियस इक्वेशन से काम करना पड़ेगा। हम यहाँ लिखेंगे 19.8। आरएफ हमको पता है क्या? नहीं। बीटा पता है कि यस, और एमआरपी का एमआरपी। ऐसे इस इक्वेशन को लिखा, आरएफ आरएफ कट कर दिया तो एमआरपी आ गया कितना? 9, और एमआरपी को पुट किया तो आरएफ आ गया 9। तो फाइनली सिक्योरिटी मार्केट लाइन का इक्वेशन हो गया 9 plus 9 beta, that's it. Sir security market line derive करना है मतलब इक्वेशन बताना सिक्योरिटी मार्केट लाइन का। 9 का मतलब क्या होता है? 9 का मतलब आरएफ, 9 का मतलब क्या हो गया? मार्केट रिस्क प्रीमियम, और बीटा जो भी है बीटा रखते जाइए, आप बीटा ज्यादा रिस्क लोगे तो रिटर्न ज्यादा आएगा। This is security market line का इक्वेशन है। वैसे तो मैंने कोई ग्राफ नहीं करवाया कि सिक्योरिटी मार्केट लाइन क्या है, कैपिटल मार्केट लाइन क्या है, हालाँकि सारे ग्राफ आपको, अ, इस, इस, इसी डिस्क्रिप्शन में क्लास कॉपी डली हुई है किसी स्टूडेंट की, उसको खोल कर देखोगे ना उसमें ग्राफ, ग्राफ बने हुए हैं, डिटेल में समझाया गया। पर अभी आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना टाइम नहीं होता रिवीजन में कि हम बहुत सारी बातें कर लें। अब आ जाते हैं asset pricing. Sir asset pricing का मतलब क्या होता है? देखो नाम क्या है जो टॉपिक कर रहे हैं सर, उसका नाम है capital asset pricing model. Yes, आखिर वो मेथड बता कितना क्या है, सीएपीएम की एजम्पशन भी है देखा जाए तो, पर वो मॉडल जो है कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल नाम क्यों पड़ा बेटे? क्योंकि सीएपीएम यूज होता है एसेट की प्राइस निकालने के लिए। एसेट की प्राइस मतलब शेयर का प्राइस हमको निकालना है पी जीरो, और इसका फॉर्मूला होता है D one divided by K E minus G. इसके डेरिवेशन पे नहीं जाऊँगा, उसकी वजह है कि सिर्फ यहाँ नहीं पढ़ रहे हो फाइनल में, सिक्योर फाइनल में सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी ये टॉपिक है। और सर हमने सिक्योरिटी वैल्यूएशन नहीं पढ़ा है तो सीए इंटर में है भाई साहब, ठीक। बाकी तो क्लास में मैंने डिटेल में कर रखा है, मैं उस पर नहीं, मैं रिवीजन की तरह काम करूँगा, ठीक है सर। तो इससे जो निकलेगा वो क्या निकलेगा? इससे जो निकलेगा वो निकलेगा प्राइस, प्राइस निकलेगा कि शेयर का प्राइस क्या है और प्राइस क्या होगा सर, ये थियोरेटिकल प्राइस निकलेगा। अच्छा, इंट्रिंसिक वैल्यू निकलेगा, एक्चुअल नहीं। एक्चुअल प्राइस तो डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है। एक्चुअल शेयर का प्राइस है मान लो एक्चुअल प्राइस 250, और फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसका मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला। भाई शेयर खरीदते तो डिविडेंड मिलता है, और फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसका मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो वो आ गया 400 रुपए। और आज पैसा कितना लगाना, 250। बताओ शेयर खरीदना है कि नहीं?
शेयर खरीदना है कि नहीं खरीदना, सोच समझ के बोलो। सर शेयर फ्यूचर, आज जो मैं शेयर खरीदूँगा उससे मुझे डिविडेंड मिलेगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू है 400। सर 400 कमाएँगे, सीधी किसी बात 400 कमाएँगे, कितना लगा के 250। सर खरीदो ना यार, सस्ता मिल रहा है, 250 लगाना और 400, यस, तो शेयर is under price, सस्ता है। अगर ये जो है एक्चुअल प्राइस कुछ और होता, एक्चुअल प्राइस होता 600, तो बेवकूफी है यार, शेयर खरीद के जो कमाएँगे वो तो 400 रुपए, लेकिन एक्चुअल में प्राइस है 600, तो 600 लगाओ और 400 का बेवकूफी है सर, शेयर महँगा, ओवर प्राइस। तो ये काम है हमारा एक्चुअल में सीएपीएम का, ये वाला काम है, ये प्राइस निकालना। तो सर इसमें सीएपीएम का क्या यूज है? सीएपीएम का यूज आएगा ये निकालने के लिए, इसको बोला जाता के, और केई के लिए इक्वेशन लगेगा, इक्वेशन क्या लगेगा, R F plus R M minus R F into beta. इसी को आप इक्विलिब्रियम प्राइस भी बोलते हैं, ठीक है। It means करना क्या है, करना कुछ नहीं है, हमें एसेट का प्राइस निकालना था, ठीक है। पढ़े एक बार, इसको डिविडेंड ग्रोथ मॉडल भी बोलते हैं। तो as per growth model value per share, value per share को मैं क्या बोल रहा हूं, पी ओ नहीं बोलना, पी जीरो, आज का प्राइस is calculated as under. लिखा P zero is equal to D one divided by K minus G, पता है। और डी वन नहीं दिया है तो कैसे निकालोगे सर, डी वन नहीं दिया तो D zero one plus G, ठीक है। और डी वन का मतलब क्या होता है, एक्सपेक्टेड डिविडेंड, और डी जीरो का मतलब होता है dividend paid, expected dividend, dividend paid. और जी का मतलब क्या होता है, ग्रोथ रेट। और के ई कैसे निकालोगे, के ई निकालोगे सी ए पी एम के इक्वेशन के थ्रू, ठीक है जी। जी और फिर तो बताया मैंने आपको, पी जीरो का मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू, अगर मार्केट प्राइस ज्यादा है, जितना कमाने वाले हो, जितना कमाने वाले हो उससे मार्केट प्राइस ज्यादा है, तो यार ये तो महँगा है ना यार, तो ओवर प्राइस खरीदने की जरूरत नहीं है। अगर मार्केट प्राइस कम है तो खरीद लेना चाहिए, और करेक्टली प्राइस है कुछ करने की जरूरत नहीं है। बाकी ये इक्वेशन के थ्रू फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ ये सब समझाने की कोशिश किया था, इसको नहीं करना है, रिवीजन में काम नहीं आएगा। बस एक ही बात याद रखना कि पी जीरो मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने का फॉर्मूला हो गया D one divided by K minus G, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल भी लिया था, एग्जाम्पल नंबर 21।
पढ़े। यस, डिविडेंड पर शेयर दिया है सर, तो ये डिविडेंड पर शेयर बता दो सर कि डी वन है कि डी जीरो है। ये तो आज तक कोई भी नहीं बता पाया। जब भी ऐसा लगे, सुनो, इस पे मैं कोई बहस नहीं करना चाहता कि सर डी जीरो लेना है कि डी वन लेना है। जब भी आपको ऐसा कोई शक हो कि पता नहीं सर डी वन भी हो सकता है डी जीरो भी हो सकता, गारंटी से नहीं बोल सकते। अगर शब्द होता एक्सपेक्टेड तो डी वन होता, अगर शब्द होता डिविडेंड पेड तो डी जीरो होता। और दोनों ही नहीं ये दिया है, कुछ भी नहीं, पता नहीं लग रहा डिविडेंड, तो कुछ भी ले लेना, पर नोट जरूर लिखना जरूरी है यार। आपको लिखना पड़ेगा कि आप क्या एज्यूम कर रहे हो, आप डी जीरो ले रहे हो कि डी वन ले रहे हो। ठीक है, यहाँ तो जो है तो इसको हम कुछ भी एज्यूम कर लेंगे, पता नहीं मैंने क्लास में क्या करवा, मैंने डी वन ही एज्यूम किया था। आर एफ दिया है, आर एम दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सिक्योरिटी दिया, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया और कोरिलेशन दिया। तो ये सब काम तो बीटा निकालने के काम आएगा। ठीक है, और एक्चुअल प्राइस भी दिया सत्तर रुपए। तो काम करें, सबसे पहले क्या निकलेगा, बीटा, और बीटा आ गया one point one two five, और जैसे ही बीटा आया तो के ई निकाल लेंगे, वो आ गया twelve point seven five percent. और जैसे ही के ई निकला तो हम प्राइस निकाल लेंगे और वो आ गया sixty four point five two. कि यार फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू चौसठ रुपया कमा रहा है और सत्तर रुपए का शेयर है। सर ये तो महँगा है यार, ओवर प्राइस, ओवर प्राइस है तो नहीं खरीदेंगे, that's it. It is assumed that है, that given dividend is expected dividend, over priced. Example number twenty two, time pass example है, नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। इसमें जैसे मैंने उसमें एक कंपनी का लिया था, उसमें दो कंपनी का लिया है। अल्टीमेटली हमको क्या निकालना, इन इंफॉर्मेशन से हमको क्या निकालना, हमको पी जीरो निकालना है, इसका भी पी जीरो निकालना है और एक सौ पच्चीस और चालीस से कंपैरिजन करना, कर लोगे, इसमें कुछ था नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्वेश्चन तो बनाने का बनता है, ये वाला क्वेश्चन बहुत आता है यार, पता नहीं क्यों। पढ़े एक बार, यस। तो लिखा an investor is holding thousand shares of fat loss company, ठीक है, कितने शेयर्स होल्ड कर रखा है, होल्ड कर रखा है Presently the rate of dividend being paid by the company, being paid शब्द लिखा है, paid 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 का मतलब सर डी जीरो लिख लेते हैं भाई, भूल जाते हैं, डी जीरो है दो रुपए। And the share is being sold, और अभी मार्केट में प्राइस कितना चल रहा है, बोले पच्चीस रुपए चल रहा है सर अभी, ठीक है। However, several factors are likely to be changed during the course of the year as indicated below. अभी जो फैक्टर चल रहा है दिस इज एग्जिस्टिंग, उसके हिसाब से आप शेयर का प्राइस निकालिए, और फैक्टर्स रिवाइज भी तो हो सकते हैं। अगर फैक्टर्स चेंज होते हैं तो शेयर का प्राइस निकालिए, और शेयर का प्राइस निकाल के किससे कंपैरिजन कीजिए, पच्चीस रुपए से कंपैरिजन कर लीजिए। एक बार देखिए क्या, यस, तो मैंने काम किया तो सबसे पहले आरएफ दिया है, रिस्क प्रीमियम दिया और बीटा दिया है, तो उससे मैंने सीएपीएम से क्या निकाल लिया होगा, के ई निकाल लिया, और फिर लिखा डी वन के ई माइनस जी, तो आ गया तेरह रुपए चौसठ पैसे, और उसको कंपैरिजन किससे किया, पच्चीस रुपए से। तो मैं क्या कहना चाहता हूं, मैं लिखूंगा कैसे, एग्जिस्टिंग फैक्टर्स को देखते हुए शेयर का प्राइस, थ्योरेटिकल प्राइस निकल रहा है थर्टीन पॉइंट सिक्स फोर, जबकि एक्चुअल प्राइस है पच्चीस रुपए। अगर मैं शेयर्स को होल्ड करता हूं, शेयर को होल्ड करता हूं, तो फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू तेरह रुपए, मतलब मैं तेरह रुपए कमाऊंगा, एक सिंपल लैंग्वेज में तेरह रुपए कमाऊंगा। और शेयर कितने का है, पच्चीस का। तो होल्ड जो करके रखा प्लीज उसको निकालो ना यार, रखोगे तो क्या कमा लोगे, तेरह रुपए। तो क्या लिखता मैं, मैं लिखता कि सिंस स्टॉक is over price है तो स्टॉक को मुझे क्या कर देना चाहिए, बेच देना चाहिए। फिर मैं काम करता, फिर मैं किस हिसाब से काम करता, रिवाइज्ड सिचुएशन, और उससे फिर शेयर का प्राइस निकालता और फिर बताता कि क्या करना चाहिए। ठीक है, तो रिवाइज सिचुएशन में शेयर का प्राइस है पच्चीस और ये है, आपको कॉपी देखनी पड़ेगी, यहाँ मैंने बच्चों से क्वेश्चन करवा लिया था इसलिए मेरे पास है नहीं। ठीक है, यहाँ आप ही लोगों ने करके मुझे बता भी दिया था और डिसाइड भी कर, पर रिवाइज्ड सिचुएशन से शेयर का प्राइस निकला था ये वाला, sorry thirty six point three three. It means बता सकते हो अगर मैं शेयर होल्ड करता हूं तो थर्टी सिक्स की कमाई होगी, और शेयर का प्राइस कितना चल रहा है, पच्चीस। होल्ड करो ना यार, होल्ड करें। क्वेश्चन आता है प्लीज देख लेना। चलो जी, क्लास नंबर नाइन पढ़े। अच्छा, ये क्लास थोड़ी सी टेक्निकल है, क्लास नंबर नाइन इंपॉर्टेंट हुई, आराम से कर लो, सुनो। अब भी मैंने जब क्लास नंबर नाइन स्टार्ट किया था, क्लास नंबर नाइन मतलब मेरे जो क्लासेस चलती है ना उसके हिसाब से, तो सर हमने इतनी चीज पढ़ लिया था, हमने मतलब पाँच चीजें पढ़ लिया था। यस, इक्वेशन पढ़ा, बीटा पढ़ा, बीटा मैनेजमेंट पढ़ा, अल्फा पढ़ा, एसेट्स, एसेट प्राइसिंग पढ़ा, इतनी कुछ। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पॉइंट नंबर सिक्स, जिसमें मुझे करना है टोटल रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क, और बड़े सारे फॉर्मूले हैं, बहुत सारे फॉर्मूले। हिम्मत दिखाते हैं, खत्म करते हैं, ठीक है। अब इस टॉपिक में एक बात याद रखना कि हमको जो रिस्क निकालना है वो किसमें निकालना है, हमें डेविएशन में नहीं निकालना, हमें वेरिएंस में निकालना है। जनरली इस टॉपिक में हम वेरिएंस में ही रिस्क, वेरिएंस का मतलब भी रिस्क ही होता है, डेविएशन से थोड़ा अच्छा हो जाता है, वेरिएंस बोलो तो भी रिस्क, ठीक है। अब सुनना, ध्यान से सुनना। मान लो स्टैंडर्ड डेविएशन एक्स का है तीस परसेंट, अगर मैं कहता हूं स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स है तीस परसेंट, पर मैं कहता हूं वेरिएंस में बताओ कितना रिस्क है, तो वेरिएंस में बता सकते हैं थर्टी इंटू थर्टी, तो फिर वेरिएंस में लिखा जाता है नाइन हंड्रेड परसेंटेज स्क्वायर। ये किसमें निकला? ये निकला वेरिएंस में, ठीक, ओके। तो हमें इसमें दिखाना होता है, यहां तक कोई दिक्कत है कि यहां तक कोई दिक्कत। अब इस, अब हमको बात करना सिस्टमैटिक रिस्क। अब काम काम की चीज है, सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है, सिस्टमैटिक रिस्क होता क्या है, इसको बोला जाता है टोटल रिस्क, स्टैंडर्ड डेविएशन। अब बेटे फॉर्मूले, फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी। किसी भी स्टॉक का स्टैंडर्ड डेविएशन है मतलब उसका वो जो है वो अपने मीन से कितना डेविएट हो रहा है, ठीक है, अपने एवरेज से। तो वो जो डेविएट होता है वो डेविएट किस वजह से होता है, मार्केट की वजह से होता है कि इंटरनल फैक्टर की वजह से होता है। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्चुअल है ये। याद करो स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते थे सर, पांच साल का रिटर्न होता था, उसी का एवरेज मारते थे और उसी का डेविएशन निकालते। तो हम ये कहते थे वो डेविएशन की वजह क्या है, कुछ भी हो सकती है। हम ये नहीं बोलेंगे कि मार्केट की वजह से कम हुआ, हम ये भी बोल सकते हैं बैंकरप्ट हो गया होगा या बीच में कोई समस्या आ गई होगी, कोई इंटरनल प्रॉब्लम आ गई होगी, मतलब दोनों टाइप का रिस्क हो सकता है, सिस्टमैटिक और अनसिस्टमैटिक। तो ये जो रिस्क है इसको बोला जाता है टोटल रिस्क।
टोटल रिस्क। और एक होता है systematic risk. Sir systematic risk मतलब मार्केट की वजह से कितना चेंज हुआ। अब सुनना ध्यान से, मान लो स्टैंडर्ड डेविएशन है मार्केट का, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन मान लो मन से ले लेता हूँ, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन है दस परसेंट और इसका बीटा है टू, किसका, मेरी कंपनी स्टॉक एक्स का बीटा है टू। टू का मतलब समझाओ सर, मार्केट फ्लक्चुएट होता है ना दस से, तो ये जो फ्लक्चुएट होगा ना ये बीस से होगा। यस, ये तो मतलब है ना मार्केट की वजह से कितना डेविएशन, वो कहलाएगा सिस्टमैटिक रिस्क। तो सर दस इंटू दो बीस, यस, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया बीस परसेंट। पर हमको वेरिएंस में दिखाना होता है ना, इसलिए हमें सिस्टमैटिक रिस्क हमको वेरिएंस में कितना लिखना पड़ेगा, four hundred percentage square, four hundred percentage square. हालाँकि इसका फॉर्मूला है, इसको हम सीधा ऐसे बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, ये फॉर्मूला है किसका, सिस्टमैटिक रिस्क का। करके देखिए कि बीटा इसको अल्टीमेटली स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट कितना है, मान लो दस इंटू दो इंटू इक्वल टू फोर हंड्रेड, ठीक है। तो टोटल रिस्क कितना है सर, टोटल रिस्क है नौ हंड्रेड परसेंटेज स्क्वायर, उसमें से माइनस कर दिया चार सौ, तो बचा कितना पाँच सौ। सर टोटल फ्लक्चुएशन हो रहा है नाइन हंड्रेड का, उसमें से मार्केट की वजह से फ्लक्चुएशन हो रहा है चार सौ का, तो बचा किसकी वजह से सर, इंटरनल फैक्टर की वजह से, उसको बोला जाता है अनसिस्टमैटिक रिस्क। ठीक है, ठीक है, तो यही निकालना होता है, तो वही मैंने किया। अच्छा यहाँ गड़बड़ के वन पॉइंट टू किधर से आ गया, कोई बात नहीं, इसमें बोले बीटा वन पॉइंट टू है, इसमें इस ये जो मैं लिखवाया ना इसमें बीटा वन पॉइंट टू है, तो ये आ गया वन फोर्टी फोर। ये कौन सा रिस्क है, सिस्टमैटिक, और ये कौन सा है टोटल, तो नौ सौ माइनस वन फोर्टी फोर कर लेंगे, तो नौ सौ माइनस वन फोर्टी फोर कौन सा रिस्क आ जाएगा, अनसिस्टमैटिक, नाइन हंड्रेड माइनस one forty four, तो seven fifty six percentage square. ये कौन सा है, अनसिस्टमैटिक रिस्क। अब एक बात याद रखना सर जी, अनसिस्टमैटिक रिस्क के बहुत सारे नाम हैं। अनसिस्टमैटिक रिस्क नाम है, company specific risk, company specific risk उसका भी नाम तो अनसिस्टमैटिक है, company related risk, market related risk मतलब सिस्टमैटिक रिस्क, रेसिडुअल वेरिएंस भी बोला जाता है, रेसिडुअल वेरिएंस, और डाइवर्सिफाइबल रिस्क भी। सर डाइवर्सिफाइबल क्यों बोलते हैं, ऐसी रिस्क डाइवर्सिफिएबल जिसको आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो, जिसको डाइवर्सिफाई से डाइवर्सिफाई करके कम कर सकते हो, ऐसी कौन सी रिस्क है जिसको डाइवर्सिफिकेशन के थ्रू कम किया जा सकता है। It means बहुत सारे स्टॉक्स में पैसा लगाऊँगा तो कौन सा रिस्क खत्म हो जाएगा, अनसिस्टमेटिक। अभी भी कौन सा जिंदा रहेगा, सिस्टमेटिक। ठीक है, तो इसको और क्या बोलते हैं, तो इतने सारे मैंने आपको नाम लिखवा दिया। एक शब्द और आता है आजकल बहुत ज्यादा दे रहा है इंस्टीट्यूट इस शब्द का यूज, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। और कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन का मतलब होता है आर स्क्वायर, ये शब्द भी बहुत ज्यादा आ रहा है। ठीक है, एक बार समझे क्या? यस, मान लो, मान लो, सुनना ध्यान से, मैं ये कहता हूं एक रेशो दे रहा हूं सिस्टमैटिक रिस्क और टोटल रिस्क, और ये दे दिया अस्सी परसेंट। इसका मतलब समझ रहे हो, या पॉइंट एट बोल दूं, पॉइंट एट भी बोल सकता हूं, ऐसा कुछ नहीं, पॉइंट एट। इसका मतलब, इस रेशियो का मतलब बता सकते हो, systematic risk divided by total risk. Sir इसका मतलब है कि अगर टोटल रिस्क जितना होगा उसका सिस्टमैटिक रिस्क अस्सी परसेंट होगा, मतलब तो यही इसका है ना यार। हाँ सर, इसी को बोलते हैं coefficient of determination. Coefficient of determination का मतलब कि टोटल रिस्क का सिस्टमैटिक रिस्क कितना परसेंटेज है। तो सर इसको आर स्क्वायर क्यों बोलते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला डेरिवेशन में करवाता नहीं हूँ रिवीजन में, पर ये अब मजबूरी है ना यार, समझ याद आएगा नहीं आपको। सर फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला था systematic risk divided by total risk, इसका नाम क्या था, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। अगर सिस्टमैटिक रिस्क का फॉर्मूला अभी आपने सीखा सर बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, और टोटल रिस्क मतलब standard deviation of X square, मानते हो? हाँ sir, standard deviation of X square, X मतलब एक्स का वेरिएंस। और क्या बीटा का फॉर्मूला पता है आपको? हाँ sir, standard deviation of X divided by standard deviation of market और कोरिलेशन एक्स ऑफ मार्केट, इसको मैंने अलग रखा और इसका स्क्वायर तो इसको स्क्वायर कर दिया, और ये भी कर दिया, और ये भी कर दिया है, तो कुछ कट सकता है क्या सर? ये तो उड़ा दो, ये उड़ गया, और sir standard deviation of market square ये भी उड़ गया, तो बचा क्या, कोरिलेशन ही तो बचा, और इसका स्क्वायर बचा, मतलब ये स्क्वायर इसके साथ भी है, तो या इसको क्या बोलते हैं, आर स्क्वायर। ठीक है, डेरिवेशन क्यों करवा रहा हूं मैं रिवीजन में, मुझे समझ में नहीं आता, पर ठीक है कर लो, उसके बिना होने वाला भी नहीं है। तो फाइनली हम लोगों ने अभी सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क में क्या-क्या पढ़ा। टोटल रिस्क मतलब वेरिएंस, सिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकलते हैं सर, बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, या beta square standard deviation of market square. और अनसिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकलते हैं सर, टोटल रिस्क में से माइनस कर देंगे सिस्टमैटिक रिस्क, तो क्या निकलेगा, अनसिस्टमैटिक रिस्क। और कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन क्या बोलता है, आर स्क्वायर। सर जितना टोटल रिस्क है उसका कितना परसेंटेज सिस्टमैटिक रिस्क है। एग्जाम्पल नंबर 23। मैं हमेशा से एक बात बोल रहा हूं, मैं जल्दी नहीं करवाने वाला हूं रिवीजन में, हवा में नहीं पढ़ाने वाला हूं। क्या मतलब कि अगले अटेम्प्ट में फिर रिवीजन करने बैठ जाओ, करो तो पूरा करो जिसमें भलाई है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट कितना दिया हुआ, अब आपको दिमाग चलाना पड़ेगा। Sir standard deviation of market दिया है 10%, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्टॉक कितना दिया है, 16%। Standard deviation of error term मतलब अनसिस्टमैटिक रिस्क, ये परसेंटेज ये जो दिया ये सब स्टैंडर्ड डेविएशन में दिया है और हमें वेरिएंस में करना होता है। Standard deviation of error term मतलब अनसिस्टमैटिक रिस्क का स्टैंडर्ड डेविएशन दिया 4%। हमको बीटा निकालना है, कुछ हो सकता है क्या सर? स्टैंडर्ड ये क्या है, टोटल रिस्क, जुगाड़ लगाते हैं सर। अगर हम टोटल रिस्क में से अनसिस्टमैटिक रिस्क माइनस कर दे तो ये जो आएगा वो आएगा सिस्टमैटिक रिस्क। एग्री? हाँ बोलो हाँ। और सिस्टमैटिक रिस्क का दूसरा तरीका है बीटा स्क्वायर और standard deviation of market square, ठीक है सर। हमको सिस्टमैटिक रिस्क पता लग जाएगा, हमको ये भी पता लग जाएगा, तो बीटा तो निकल ही जाएगा, वही किया होगा। देखिए एक बार, यस। तो पहले या बस शर्त एक है कि ये जो भी काम होगा वो किसमें होगा, वेरिएंस में होगा। तो सबसे पहले टोटल रिस्क कैसे निकाला होगा सर, 16 इंटू इक्वल टू दो सौ छप्पन। अनसिस्टमैटिक रिस्क कितना आया, चार इंटू चार सोलह, तो ये आ गया सिस्टमैटिक रिस्क। और सिस्टमैटिक रिस्क को यहाँ लिख दिया मैंने और वेरिएंस ऑफ मार्केट यहाँ लिख दिया, तो बीटा स्क्वायर है तो ये बीटा आ जाएगा 1.55। अच्छे से करके ना जाना भाई, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत घुमाता है इस क्वेश्चन में, इस टॉपिक में। ठीक है sir, question example number 24।
बीटा दिया हुआ है 1.5, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया हुआ है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्टॉक दिया, standard deviation of error term दिया है। हो सकता है क्या सर? देखो मार्केट दिया है और बीटा दिया है, तो इससे क्या निकलेगा? सिस्टमेटिक रिस्क, और ये है टोटल रिस्क, तो टोटल में से सिस्टमेटिक माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा? अनसिस्टमेटिक आ जाएगा। हो जाएगा ये क्वेश्चन। कैलकुलेटर चला लेना एटलीस्ट। एग्जाम्पल नंबर 25, अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आने चाहिए। एग्जाम्पल नंबर 25 देखिए क्या बोला, कोरिलेशन दे रखा है 0.9, कोरिलेशन का स्क्वायर यूज होता है, और स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 20%, मतलब टोटल रिस्क। और आपसे क्या मांग रहा है? एरर टर्म, मतलब याद रखना एरर टर्म मतलब अनसिस्टमेटिक, मतलब एरर टर्म क्यों बोलते हैं ये तो मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक लाइन में समझाया था, फिर भी समझा रहा हूं मैं आपको। मार्केट को देखते हुए जो रिस्क होता है, मार्केट बीटा को देखते हुए, बीटा यार हमारी कंपनी में दो है, टू है, मार्केट दस परसेंट से फ्लक्चुएशन होता है तो हमारा स्टॉक बीस परसेंट से होना चाहिए, पर हो गया पच्चीस से, तो वो जो पांच परसेंट है ना उसी को आप अनसिस्टमेटिक रिस्क बोल रहे हो, उसी को एरर टर्म बोल रहे हो, ठीक है। मतलब ये क्या मांग रहा है? अनसिस्टमेटिक रिस्क। यार टोटल रिस्क हमको पता है, अगर कोई हमको सिस्टमैटिक रिस्क बता दे तो टोटल में से सिस्टमैटिक माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? अनसिस्टमेटिक। कैसे निकाले? तो ये देखा कोरिलेशन दे रखा पॉइंट नाइन और coefficient of determination R square होता था, उसका फॉर्मूला था systematic risk divided by total risk, काम हो सकता है। सिस्टमैटिक रिस्क आर स्क्वायर का फॉर्म, और यहाँ है टोटल रिस्क, तो इससे क्या निकल जाएगा? इससे निकल जाएगा सिस्टमैटिक रिस्क, और टोटल में से सिस्टमैटिक माइनस करोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा? अनसिस्टमेटिक रिस्क। कितना आ गया? 76 परसेंट स्क्वायर। अब और एक बात है, और एक बात क्या है, उसने आपसे मांगा क्या है? उसने वेरिएंस में नहीं, उसने किस में मांगा आंसर? सर उसने तो स्टैंडर्ड डेविएशन में मांगा है, तो जो 76 आया इसको क्या कर लेना, स्क्वायर रूट, तो ये आ जाएगा 8.72। तो एक बात यहाँ याद रखने वाली है कि आंसर किस में मांगा है ये भी देख लेना। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन में मांगा है तो लास्ट में आप उसको स्क्वायर रूट कर दिया करना, ठीक। क्वेश्चन नंबर 26, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नहीं, एग्जाम्पल्स ही चल रहा है अभी तो क्वेश्चन स्टार्ट ही नहीं हुआ। पानी पी लो।
चलो जी। पढ़े। यस लिखा है A B C expected return दिया है, बीटा दिया है, स्पेसिफिक रिस्क दिया है और टोटल रिस्क दिया। ठीक है सर। और जो जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है वो वो हमको निकालना पड़ेगा। अब यहाँ टोटल रिस्क में क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, टोटल रिस्क में क्वेश्चन मार्क दिख रहा है, तो सर टोटल रिस्क कैसे निकालेंगे? और ये कौन सा रिस्क दिखाई दे रहा है? Specific risk. स्पेसिफिक रिस्क का मतलब सर ये हो गया अनसिस्टमैटिक रिस्क। और बीटा दिया है तो क्या निकल सकता है? सिस्टमैटिक। बीटा दिया तो सिस्टमैटिक। हमें निकालना है टोटल। स्पेसिफिक रिस्क हमको पता है, बीटा पता है, लेकिन हमको मार्केट का नहीं पता, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट नहीं पता। तो सुनो कैसे काम किया जा सकता है। पहले आप सी को पकड़ना, पहला काम सी को पकड़ना है। और सी का क्या टोटल रिस्क मालूम है? हाँ। सी का क्या ये वाला रिस्क मालूम है? अनसिस्टमैटिक। यस सर। तो टोटल में से अनसिस्टमैटिक रिस्क माइनस कर देंगे। टोटल है 484, मेरे ख्याल से ये सब डेविएशन में दिया होगा, इस हिसाब से मैं काम कर रहा हूँ, बाकी मुझे नहीं मालूम कैसे दिया है। ठीक है, तो सर टोटल रिस्क स्क्वायर करके आ गया 484, है ना? यस सर, 484 ये आ गया टोटल रिस्क। मैं कह रहा हूं टोटल में से मतलब 22 इंटू इक्वल टू, तो सर ये आ गया 484 में से 7 इंटू इक्वल टू माइनस कितना कर देंगे 49, तो 484 माइनस 49, तो बचा कितना 435। ये कौन सा रिस्क आ गया सर? ये तो सिस्टमैटिक है। यस, और सिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकाला जाता है? बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, और बीटा हमको पता है, और बीटा कितना दिया है 1.4 स्क्वायर, तो वेरिएंस ऑफ मार्केट निकल जाएगा। और जैसे ही वेरिएंस ऑफ मार्केट निकल जाएगा उसको हम उसकी मदद से यहाँ का सिस्टमैटिक रिस्क निकालेंगे और यहाँ का सिस्टमैटिक रिस्क, और दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या निकल जाएगा? Total risk.
कर लेना, यहाँ सॉल्यूशन नहीं है आपके पास। सॉल्यूशन के लिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ तो क्योंकि बच्चों ने को खुद, बच्चों को ही मैंने दिया था करने के लिए, उन्होंने कर लिया था, इसलिए सॉल्यूशन यहाँ नहीं, पर इसी डिस्क्रिप्शन में एक कॉपी होगी, उस कॉपी में चेक करोगे तो आपको मिल जाएगा इसका सॉल्यूशन। इसमें बच्चों को दिक्कत नहीं गई थी, ये तो उन्होंने बना लिया था जुगाड़ लगा के। प्रॉब्लम आ गई थी मालूम है किसमें, इसमें एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकाला जाएगा। और सीएपीएम होल्ड गुड, इसका मतलब जो ये एक्सपेक्टेड रिटर्न निकला है ये किसके हिसाब से निकला है, ये सीएपीएम के हिसाब से। साइमल्टेनियस इक्वेशन यूज होगा, मैंने करवा रखा। एक्सपेक्टेड रिटर्न ए का कितना है 18 और बी का कितना है 10। आरएफ हमको पता नहीं है, बीटा हमको पता है, एमआरपी बीटा पता है ना 1.2 और ये 1.5 है क्या यार, देख लेना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं, नहीं 0.5 है ये, 0.5 ठीक। 1.2 और 0.5 हटाया तो सीधा एमआरपी आ गया, एमआरपी को पुट किया तो आरएफ आ गया और आरएफ को पुट करके 20.28 आ गया। तो बच्चों को मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बच्चों ने ये वाला पार्ट तो खुद से कर लिया इसलिए इसका सॉल्यूशन नहीं है हमारे पास, पर ये वाला पार्ट कर नहीं पा रहे, पा रहे थे तो मैंने करवाया था इसको, ठीक है, ठीक है सर। फाइनली बात खत्म करें, इसमें तो टाइम लगना था, ये टॉपिक ही ऐसा था। तो सर फाइनली बात समझ में आ गई हमको कि टोटल रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क कैसे निकाला जाता है। अभी जो बात हो रही थी वो बात हो रही थी इंडिविजुअल स्टॉक की, अब बात करेंगे किसका, पोर्टफोलियो का। It means अब हम जो निकालने जा रहे हैं वो निकालने जा रहा है टोटल रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो, ये वाला पार्ट, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन ही बनाना है, पर इसको अच्छे से समझना पड़ेगा कि क्या है, टाइम लगेगा, ऐसे नहीं हो जाएगा। लिखा पहला point, as per CAPM we do not calculate correlation between two stocks, we calculate correlation between stock and market, ठीक है। सीएपीएम का क्या मानना है? सीएपीएम का मानना ये है कि यार हम, हम लोगों को दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन निकालना ही नहीं है। उसकी वजह है कोरिलेशन निकालना मुश्किल है, क्योंकि दो अलग-अलग सेक्टर है, दो अलग-अलग सेक्टर का आपस में, मॉडर्न पोर्टफोलियो थ्योरी में क्या कर रहे थे हम, एमपीटी में, एनटीपी, एमपीटी में हम क्या करते थे, हम कोशिश करते थे दो ऐसे स्टॉक ढूँढने का जिसका आपस में कोरिलेशन क्या है, नेगेटिव। सीएपीएम बोलता नहीं भाई आप निकालो ही मत, आप दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन निकाल ही क्यों रहे हो, आपका मार्केट के साथ और आपका मार्क, आपका मेरे साथ, मैं हूँ मार्केट, तो मेरे साथ क्या कोरिलेशन है वो निकालो।
आपस में आप दोनों जो कोरिलेट है वो मार्केट के, अगर मार्केट गिरा तो आपका भी डाउन हो रहा है और आपका भी शेयर डाउन हो रहा है, मतलब आपके बीच में पॉजिटिव कोरिलेशन हो सकता है। किसकी वजह से? Because of market. CAPM का यही एजम्पशन है। ठीक है सर, इससे क्या बताना चाह रहे हो? तो it means वो ये समझाना चाहते हैं कि दो स्टॉक्स जो है वो दोनों आपस में कोरिलेट होते हैं, किसकी वजह से? मार्केट की वजह से। इसलिए ये इक्वेशन बनाई गई, ये इक्वेशन काम आएगी। इस इक्वेशन का कहना है कि यार कोरिलेशन अगर हमको निकालना है एक्स और वाई के, कोरिलेशन किसका? एक्स और वाई, तो दोनों लोग आपस में कोरिलेट हो सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूं। क्या जो लेक्चर देख रहे बच्चे, हो सकता है एक बच्चा दिल्ली का लेक्चर देख रहा है, एक बच्चा मुंबई का लेक्चर देख रहा है, देख ही रहे हो कि यूट्यूब में, वो क्या आपस में रिलेशनशिप निकल सकता है क्या? वैसे तो आपस में कोई रिलेशन है नहीं है, हो भी सकता पर नहीं है मान लो। अगर हो सकता है तो ऐसे हो सकता है यार PAVAN SIR से पढ़ पढ़े कि यूट्यूब में, यस मैं भी तो पढ़ा, तो आपस में कोरिलेशन है पर किसकी वजह से? मेरी वजह से हो सकता ना रे, मेरी वजह से मैं हूं मार्केट। तो मैं वही कह रहा हूं कि कोरिलेशन एक्स और वाई का हो सकता है आपस में कोरिलेशन, उसकी वजह क्या हो सकती है? कोरिलेशन है एक्स का मार्केट के साथ और कोरिलेशन है वाई का मार्केट के साथ। It mean CAPM के हिसाब से कोरिलेशन एक्स वाई निकालने का फॉर्मूला क्या है? कोरिलेशन एक्स वाई निकालने का फॉर्मूला है कोरिलेशन एक्स वाई और कोरिलेशन वाई और मार्केट। ठीक है, हाँ बोलो, हाँ ये फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, काम आने वाला है। तो ये एक फॉर्मूला निकल के आया सामने, ठीक है। It means there is no correlation between two stock of unsystematic. ये दोस्त दूसरा इंपॉर्टेंट बात कि भैया अनसिस्टमैटिक रिस्क, इंटरनल रीजन का कोई आपके बीच में कोरिलेशन नहीं है। आपका जो भी कोरिलेशन है वो किसकी वजह से? सिस्टमैटिक रिस्क का कोरिलेशन हो सकता है। ठीक है जी, ठीक है। Systematic risk of portfolio is calculated as in the systematic risk of portfolio कैसे निकलेगा? बोले बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, बस यहाँ स्टॉक की जगह किसका बीटा लिख लेना, पोर्टफोलियो का बीटा लिख लेना। ठीक ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपके सामने आने वाला है, ये वाला फॉर्मूला सबसे इंपॉर्टेंट है, बार बार यूज होगा। और क्या लिखा हुआ जरा देखते हैं। As per Sharpe model, sir ये विलियम शार्प है क्या? हाँ, जिसने सीएपीएम लिखा। वाह सर बताया क्यों नहीं, जरूरत नहीं ना यार, मार्कोविट्ज, शार्प, विलियम शार्प, ये नाम लूंगा तो आप डर जाओगे बिल्कुल। रेगुलर क्लास में अलग बात है, रिवीजन रिवीजन की तरह चलेगा।
तो as per Sharpe model covariance between two stocks is calculated as under. ये इंपॉर्टेंट है, कोवेरियंस का एक अलग फॉर्मूला आ गया और कोवेरियंस का फॉर्मूला आ गया बीटा एक्स बीटा वाई और वेरिएंस ऑफ मार्केट। ठीक सर, तो इसको डेरिवेशन डेरिवेशन भी है सर, इसको थोड़ा सा रट सकते हैं कि रट सकते हैं। देखो रिस्क ही तो निकालना है यार, कोवेरियंस, कोवेरियंस निकालना, कोवेरियंस। तो कोवेरियंस का फॉर्मूला, कोवेरियंस का फॉर्मूला क्या है? बीटा एक्स बीटा वाई और वेरिएंस ऑफ मार्केट। वैसे अगर सिंगल स्टॉक की बात करो तो आप बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट वो निकालते थे, ऐसा कुछ निकालते थे। यस, बीटा मतलब एक ही स्टॉक है तो इसका स्क्वायर कर देते थे वेरिएंस ऑफ मार्केट। अब तो यार हमारे दो स्टॉक है ना, तो दो स्टॉक है तो स्क्वायर नहीं करना है, बीटा एक्स लिखना है, बीटा वाई लिखना है और वेरिएंस ऑफ मार्केट निकालना है। सर ये रटना वटना छोड़ दो, काम की बात करें। हाँ काम की बात, काम की, ये कैसे आया फॉर्मूला याद रखना, ये फॉर्मूला काम आने वाला है सर, प्लीज ध्यान दो। एक्चुअल में कोवेरियंस एक्स वाई का फॉर्मूला है क्या? एक्चुअल में formula sir, formula standard deviation of X, standard deviation of Y into correlation X Y. Agree? हाँ बोलो, हाँ हाँ हाँ। अब कोरिलेशन एक्स वाई कैसे निकलता है सर? ये फॉर्मूला आपने बताया कि दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन किसकी वजह से है? मार्केट की वजह से। तो standard deviation of X, standard deviation of Y, correlation X और मार्केट और कोरिलेशन वाई और मार्केट। एग्री? एग्री सर। बताओ, मैं रिवीजन में डेरिवेशन करवा रहा हूं, पर क्या करें, उसके बिना नहीं हो पाएगा, फॉर्मूला रट नहीं सकते आप। अब यार इस कोरिलेशन को मैं पहले लिख दूं और इसको मैं इधर शिफ्ट कर दूं तो कोई समस्या है क्या? कोई समस्या नहीं है सर, आप जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। It means मैंने ये वाला पार्ट किया, standard deviation of X into correlation X और market into standard deviation of Y into correlation Y और मार्केट। अब देखो मैं जादू कर रहा हूं, अगर मैं इनको अलग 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 कर लेता हूं मैं, अगर मैं इसको स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट और इसको स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट से डिवाइड कर दूं तो कोई गुनाह है क्या? सर नहीं है, लेकिन है तो गलत। तो लो ना भाई, आप डिवाइड क्यों कर रहे हो, चलो ना इसको मल्टीप्लाई भी कर देता हूँ वेरिएंस ऑफ मार्केट से। मैं डेरिवेशन पे जा रहा हूँ, मैंने इन दोनों को डिवाइड किया, हालाँकि कुछ लिखा नहीं था, पर मैंने कहा चलो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट से डिवाइड कर देता हूँ। आपको मजा नहीं आ रहा था ना, तो चलो मल्टीप्लाई भी कर दिया। और ये वाला फॉर्मूला क्या आपका देखा देखा लग रहा है? ये वाला Standard deviation of X divided by standard deviation of market into correlation. Yes sir, beta है ये, beta, yes beta of A. और ये वाला फॉर्मूला बीटा ऑफ बी, या आप बोल सकते हो बीटा ऑफ एक्स और मल्टीप्लाई क्या हो रहा है बीटा ऑफ वाई, और ये क्या हो गया variance of market. That's it. ठीक, ठीक है सर, बहुत ज्यादा समय चला गया इसी में, जाना ही था और कोई ऑप्शन था भी नहीं हमारे पास। तो फाइनली हम लोगों को क्या समझ में आया, हम लोगों को एक बात समझ में आ गई कि इस टॉपिक में फॉर्मूले जबरदस्त लगने वाले हैं और बहुत सारे फॉर्मूले आपको समझना पड़ेगा। फॉर्मूले का चार्ट भी मेरा यूट्यूब में है, चाहो तो मैं उसका लिंक भी आपको शेयर कर दूँगा। ठीक है, तो पहली बात समझते हैं, आ, काम काम का फॉर्मूला, काम का फॉर्मूला एक दो ही है, ऐसा नहीं है। अब काम का फॉर्मूला क्या है सर वो बताइए, तभी काम होगा। काम का फॉर्मूला एक तो सिस्टमेटिक रिस्क का फॉर्मूला, तो सर स्टैंडर्ड डेविएशन अपने बीटा स्क्वायर, बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, और एक कोवेरिएंस एक्स और वाई का formula, sir beta of X और बीटा ऑफ वाई और वेरिएंस ऑफ मार्केट। बस ये दो फॉर्मूले याद रखना। और एक कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन है आर स्क्वायर, तो systematic risk divided by total risk. सब चीज का लॉजिक मैं आपको समझाया हुआ। भगवान का नाम ले रहा है और एग्जाम्पल्स कर रहा है। एग्जाम्पल करना जरूरी है क्योंकि इसी के दम पे आगे क्वेश्चन होने वाले हैं आपके। ठीक है, तो example number 27, stock X stock Y, standard deviation दिया हुआ है और दोनों का बीटा दिया हुआ है और वेरिएंस दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट दे रखा है। ठीक है, ठीक है सर। मांगा क्या है? Total risk. Sir total risk मतलब स्क्वायर ही तो करना है। यस, तो पहला काम तो हो गया, टोटल रिस्क मतलब हमको स्क्वायर ही करना है। ट्वेंटी इंटू इक्वल टू किया तो 400 आ गया, twenty five into equal to किया तो 625 आ गया। इसमें कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं। दूसरा, ईच स्टॉक का मांगा, पोर्टफोलियो का नहीं मांगा। दूसरा सिस्टमेटिक रिस्क निकालो, तो सर बीटा स्क्वायर ये भी हो जाएगा। यस, ये आ गया 225 और ये आ गया 306। अनसिस्टमेटिक रिस्क निकल जाएगा कि हाँ सर 400 में से 225 माइनस कर दीजिए और 625 में से 306 माइनस कर दीजिए। ठीक है सर, मेरे ख्याल से पहले पॉइंट में कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है सर, इंडिविजुअल का तो हमसे हमारी खूब प्रैक्टिस हो चुकी है। अब क्या मांगा है? कोरिलेशन मांगा है सर। कोरिलेशन, कोरिलेशन का फॉर्मूला क्या था? कोई बात नहीं, बीटा का फॉर्मूला पता है क्या? हाँ सर, बीटा का फॉर्मूला था कोरिलेशन एक्स और मार्केट का, तो बीटा का फॉर्मूला था बीटा Standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट, है ना यार। हाँ सर, और इसमें हमको, हमको बीटा पता है, हमको स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स पता है, ये पता तो ये तो निकल ही जाएगा। तो कोरिलेशन मांगा है, पता नहीं क्यों मांगा है, और ये मैंने कोरिलेशन भी निकाल दिया। एक आया पॉइंट सेवन फाइव और एक आया पॉइंट सेवन जीरो। ठीक, ठीक है, कोरिलेशन मांगा था तो मैंने निकाल दिया, हालाँकि जरूरत थी नहीं। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पॉइंट नंबर थ्री। अगर ये, ये वाला पार्ट अच्छे से करना भाई, इसी पे क्वेश्चन है, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। If we invest अस्सी परसेंट इन एक्स, एक्स में पैसा लगा रहे हो एटी परसेंट और वाई में लगा रहे हो twenty percent, then calculate beta of portfolio, क्या हो जाएगा? यस, 1.5 इंटू पॉइंट एट, 1.75 इंटू पॉइंट टू, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो हो गया आपका। और ये आ गया बीटा ऑफ पोर्टफोलियो 1.55। ठीक है, ठीक है सर, आगे चलते हैं। फिर क्या मांगा है? टोटल रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क और unsystematic risk of portfolio. Systematic risk तो निकाल ही लूँगा मैं सर, कैसे निकलेगा? पोर्टफोलियो का बीटा पता है तो सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल ही जाएगा। Systematic beta of portfolio square और वेरिएंस ऑफ मार्केट, तो ये आ गया सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो। अब यार टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकालते हैं? टोटल रिस्क मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन है ना यार। स्टैंडर्ड डेविएशन किसका? पोर्टफोलियो का। फॉर्मूला याद है, standard deviation of A square weight of A square. हाँ सर ये तो एमपीटी वाला है। हाँ एमपीटी वाला है, बस यहाँ जो है यहाँ एमपीटी वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा, यहाँ शार्प मॉडल वाला फॉर्मूला लगेगा। It means covariance पे फोकस करना बस, बाकी और कुछ नहीं। अच्छा अगर एमपीटी वाला होता तो फॉर्मूला ये नहीं लगता, फॉर्मूला ये लगता standard deviation of X, standard deviation Y, correlation X और वाई, ये अलग हो सकता है। अगर वो बोलेगा टोटल रिस्क निकालो किसके हिसाब से, शार्प, शार्प मॉडल के हिसाब से, तो फॉर्मूला ये लगेगा कोवेरियंस का, लास्ट में कोवेरियंस आता है। तो बस वैसे कर लिया होगा तो आंसर कितना आ गया तीन सौ पैंसठ, और सिस्टमैटिक कितना है दो सौ चालीस, तो तीन सौ पैंसठ में से दो सौ चालीस माइनस किया तो क्या आ जाएगा, अनसिस्टमैटिक आ जाएगा। अनसिस्टमैटिक रिस्क का और एक फॉर्मूला था, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ई का मतलब होता है एरर, पी का मतलब होता है पोर्टफोलियो और स्क्वायर मतलब वेरिएंस ऑफ अनसिस्टमैटिक रिस्क। तो sir X square weight of X square, yes, unsystematic Y square into weight of Y square, फिर क्या करते sir plus two into this into this, ऐसा करते इंटू कोरिलेशन हो, कोरिलेशन तो अनसिस्टमैटिक रिस्क का होता ही नहीं है। समझा, समझो समझो समझो, मैंने कहा कि अनसिस्टमैटिक रिस्क का आपस में कोरिलेशन हो ही नहीं सकता, यही हम एजम्पशन पे कर रहे हैं। तो फॉर्मूला वो यही वाला है, A plus B square, A square plus B square plus, जब मैं टू ए बी के साथ यहाँ कोरिलेशन भी तो लिखते हैं, ये तो जीरो है तो ये तो होगा ही नहीं, तो फाइनली यही बचा। तो unsystematic risk of X square into weight of X square और unsystematic risk of Y square into weight of Y square, तो वैसे किया तो आंसर उतना ही आएगा। कितना आएगा आंसर? 124.75 ही आएगा। कर लेना इसको, 124.75 ही आएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, समझे? समझ, समझना है क्या? रिवाइज कर ले। अब मैं फिर से रिवीजन में भी रिवीजन करवा रहा हूँ, रिवीजन में भी रिवीजन। सर सबसे पहले टोटल रिस्क कैसे निकालते हैं? टोटल रिस्क कुछ होता नहीं है, standard deviation of X square करना, बाकी कुछ नहीं। Sir systematic risk of X कैसे निकालेंगे? तो बीटा स्क्वायर और variance of market. Sir unsystematic risk कैसे निकाला जाता है? टोटल में से सिस्टमैटिक रिस्क माइनस कर दोगे स्टॉक का तो क्या निकल जाएगा? Unsystematic risk. Sir R square का मतलब क्या होता है? इसका नाम है कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन और उसका मतलब होता है systematic risk divided by total risk. Sharpe model के हिसाब से कोरिलेशन एक्स वाई कैसे निकाला जाता है? कोरिलेशन एक्स ऑफ मार्केट और कोरिलेशन वाई और मार्केट। शार्प मॉडल के हिसाब से कोवेरियंस एक्स वाई कैसे निकाला जाता है? बीटा ए, यहाँ स्क्वायर नहीं है, गड़बड़ मत कर देना, पता लगा खेल ही खत्म हो गया। Beta of X into beta of Y into variance of market, ये एक्स वाई कर देना। सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकाला जाता है? तो सर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो उसका स्क्वायर और variance of market. Unsystematic risk of portfolio कैसे निकाला जाता है? तो sir total risk of portfolio में से माइनस कर दीजिएगा systematic risk of portfolio. Sir या फिर unsystematic risk of A square into weight of square, unsystematic risk of Y square into weight of Y square plus वो वाला मैंने कुछ नहीं किया, ठीक है, क्यों नहीं किया आप समझदार। और टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकालने के दो तरीके हैं। Total risk of portfolio, total risk of portfolio कैसे निकाला जाता है? तो is equal to systematic risk of portfolio plus unsystematic risk of portfolio.
अब और एक चीज यहाँ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये समझ लो अच्छे से। ये है sir total risk of portfolio. दो चीजें पढ़ा हमने, एक पढ़ा मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी और एक जो पढ़ा अभी पढ़ा जिसको बोलते हैं सिंगल इंडेक्स मॉडल या Sharpe model. Single index model भी बोला जाता है। जो फॉर्मूले में बेसिक है कि अगर एमपीटी के हिसाब से बोलेगा तो ऐसे करेंगे और अगर सिंगल इंडेक्स के बोलेगा तो हम ऐसे करेंगे, बस अंतर समझना। और सर अगर कोवेरियंस दिया ही रहेगा क्वेश्चन में तो जबरदस्ती दिमाग मत चलाना, जो कोवे-, कोवेरियंस अगर दिया रहेगा तो कोवेरियंस उठाना और सीधा लगा देना, दैट्स इट। इंपॉर्टेंट बात याद रखना, किससे पूछा है वो इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ नहीं दिया, कोवेरियंस निकाल कर दे दिया तो सीधा यहाँ, चाहे वो इससे निकाला है कि इससे निकाला, हम चेक नहीं करेंगे, हम कोवेरियंस को सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, ठीक है सर, चले स्टार्ट करें काम। क्वेश्चंस बनाने तो पड़े। क्वेश्चन नंबर 36, बहुत डिस्कशन हो गया, अब क्वेश्चन बनाते हैं। हाँ जी, पानी ब्रेक लिया था एक्चुअली। चलो जी, क्वेश्चन नंबर 36 पढ़ रहा हूँ। A has portfolio having following features. देखा जाए तो कितने स्टॉक है, एल एम एन के, बीटा दिया हुआ है, रैंडम एरर बोलो बोलो बोलो, अनसिस्टमैटिक रिस्क और वेट दिया हुआ है। ठीक है, you are required to find out the risk of portfolio, risk of portfolio, ठीक है, निकल जाएगा पोर्टफोलियो का risk. If the standard deviation of market, और मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है 18%, रिस्क का मतलब total risk of portfolio. Sir सबसे पहला काम क्या करें, पहले बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं, है ना, फिर सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं, फिर अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं, दोनों को ऐड कर देते हैं। तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला तो आ गया 1.295, Systematic risk of portfolio निकाला हमने तो बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, तो ये आ गया 543। इसकी जरूरत यहाँ यूज करेंगे हम इसको। अब हमको निकालना अनसिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो। याद रखना ये स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है, याद रखना इसका स्क्वायर नहीं दिया है। अगर स्क्वायर दिया होता तो यहाँ स्क्वायर लगाता। बहुत सारे बच्चों का इसमें भी डाउट आ गया कि सर ये वेरिएंस में दिया है कि डेविएशन में, ये वेरिएंस में दिया होता तो यहाँ ऐसा स्क्वायर लगाता लगाता। ठीक, तो चले काम करें, seven square into point two five square. Sir point two five क्यों? इक्वल वेट है ये मान के चल रहा हूँ। You are required, कहीं दिया तो नहीं है सर इक्वल वेट है करके, हाँ, वेट दिया, सॉरी इक्वल कहाँ से जाएगा, वेट दिया है। तो seven square into point two five square, ग्यारह square into point three square, three square into point two five square और nine square into point two square. तो ये आ गया अनसिस्टमेटिक रिस्क। और सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक दोनों को जोड़ दिया तो आ गया 561.11। बात खत्म हो गई थी, लेकिन क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा है तो हमको स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, तो ये आ गया 23.69। ठीक है सर, ये काम की चीज नहीं है, ये मैं याद दिला रहा था, जब क्लास स्टार्ट होती है तो मैं पिछला रिवीजन करवाता हूँ, तो मैं ये रिवीजन करवा रहा था कि कैसे होगा करके। ठीक, क्वेश्चन नंबर 37 एग्जाम में आया था, और एग्जाम में आया था मई 2019 में, मई 2019 में। देखिए एक बार, yes, following are the details of a portfolio consisting three shares X Y Z, weight दिया है, पोर्टफोलियो दिया, एक्सपेक्ट रिटर्न दिया है, टोटल वेरिएंस। इस क्वेश्चन में बड़ी दिक्कत हो गई थी भाई बच्चों को। दिक्कत क्या हो गई थी? दिक्कत ये हो गई थी कि टोटल वेरिएंस इसमें दिया है, मतलब, मतलब वो जैसे होता है ना यार, सुनना ध्यान से, अगर मैं कहता हूँ स्टैंडर्ड डेविएशन है 15% है ना, स्टैंडर्ड डेविएशन है 15%, ठीक है सर, तो अगर मैं कहता हूँ इसको वेरिएंस में बताओ, स्टैंडर्ड है, standard deviation of X square कितना आएगा, तो आप 15 इंटू इक्वल टू कर देते थे, तो ये आ गया 225 परसेंटेज स्क्वायर। हम ऐसा करते थे। लेकिन अगर वो आपको स्टैंडर्ड डेविएशन दे दे 0.15, ऐसे ही होगा ना, वो कहता है कि हम परसेंटेज हटा के दे रहे हैं, हम 0.15, एक ही बात है, वो ऐसे दे या ऐसे दे। लेकिन जो प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसको कैसे लिखे, तो sir 0.15 into equal to, तो ये आ गया 0.0225।
तो ये जो कुछ दिया है ना वो किसमें दिया है, वो इसमें नहीं दिया है, वो इसमें दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं, हमें दिया है ना, हम उसके हिसाब से काम कर लेंगे, बस डरना मत इस चीजों से। ठीक है, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। आगे लिखा standard deviation of market portfolio, standard deviation दिया है तो इसको भी हम 0.12 लिख लेते हैं, 0.12 लिख सकते हैं ना। Yes, you are required to calculate the following. पहले तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो मांगा है सर, बीटा दिया है, वेट दिया है, तो मल्टीप्लाई करके बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा रेसिडुअल वेरिएंस मांगा है और हर एक का मांगा है। रेसिडुअल वेरिएंस का मतलब क्या होता है? मतलब सर होता है अनसिस्टमैटिक रिस्क, अनसिस्टमैटिक रिस्क मांगा है और हर एक, तो सर हर एक का हमको सिस्टमैटिक रिस्क निकालना होगा, यस, और फिर टोटल रिस्क में से माइनस करना पड़ेगा। हाँ, तो अब मैं जैसे एक्स लिमिटेड का कैसे निकालोगे, तो अब ध्यान देख, ध्यान से देखना बेटा, एक्स लिमिटेड का मैं कैसे निकालना है। बीटा स्क्वायर और यहाँ 12% की जगह क्या लूंगा, 0.12 स्क्वायर, तो ये आ गया। ऐसे ही वाई लिमिटेड का आ गया, ऐसे ही जेड लिमिटेड का आ गया, और टोटल है ये, और उसमें से माइनस कर दूंगा मैं ये सिस्टमैटिक, तो आंसर क्या आ जाएगा, अनसिस्टमैटिक आ जाएगा। इसमें दिक्कत वाली बात बस एक ही थी कि ये टोटल किसमें दिया हुआ, ठीक है जी, ये परसेंटेज में नहीं दिया, ये 0.020, ये मतलब परसेंटेज हटा कर दिया। पोर्टफोलियो वेरिएंस निकालना है यूजिंग शार्प इंडेक्स मॉडल, मतलब पोर्टफोलियो वेरिएंस कैसे निकाला जाता है, सिंपल सी बात है, पोर्टफोलियो का निकालना। दो तरीके हैं, पहला तरीका क्या हो सकता है, तो सुनो, दो तरीके, दोनों तरीके मैं समझाने की कोशिश करूं। सर सुनो, हमने बीटा ऑफ पोर्टफोलियो तो निकाला है, तो हम सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं, गुड। और हमको अनसिस्टमेटिक रिस्क तो निकला है, तो अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लेते हैं और दोनों को प्लस कर देते हैं, ये भी सही है। या फिर सर हम ऐसा भी कर सकते हैं कि टोटल वेरिएंस तो दिया है, हाँ जब टोटल वेरिएंस दिया ही है तो सीधा वेरिएंस ऑफ पोर्टफोलियो भी निकाल सकते हैं। अब पता नहीं उसने कैसे किया, दोनों ही तरीके से मैंने करवाया, मेथड वन मेथड टू, ऐसे भी कर सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो।
देखें, पहले मैंने कहा यार अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकाल दो, और अनसिस्टमेटिक रिस्क तो ऑलरेडी है, वेट भी हमारे पास है, ये किया, ये किया, ये किया, तो फाइनल आंसर आ गया 0.06648। और systematic risk of portfolio, beta of portfolio, awareness, ये आ गया सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो, इन दोनों को प्लस कर दिया तो आंसर आ गया ये। एक ये तरीका है, ठीक है, ठीक है सर। सर दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये हो गया, standard deviation of A into weight of A, ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, मतलब ए बी सी तीन स्टॉक है। तो अब ए का बी के साथ कॉम्बिनेशन ऐसा करवाया था मैंने एमपीटी में, ए का बी के साथ, फिर ए का सी के साथ, फिर बी का सी के साथ, तो two into weight of A into into covariance A B और कोवेरियंस ए सी और कोवेरियंस ए सी नहीं आएगा B C, covariance B C आएगा, ठीक है। अब यार ये सब हमको पता है, ये भी पता है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, और टू इंटू पॉइंट थ्री ये क्या है सर, ये चाहिए मुझे, yes, point five into point five in point five क्या है, two into point three, two into point three, ठीक, ये तो हो गया हमारा ए, ये हो गया बी, ये हो गया C, A B C, two into, अब किस किस का कर रहा हूं मैं सर, ए और बी का, तो ए का वेट कितना है, बी का वेट कितना है, काश कहीं से पता लग जाए सर। ए का वेट है पॉइंट थ्री और बी का वेट है पॉइंट फाइव, ये हो गया ए का वेट पॉइंट थ्री और बी का वेट है पॉइंट फाइव, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए सर बीटा, सॉरी कोवेरियंस, और कोवेरियंस कैसे निकाला जाता है sir, beta A beta B और वेरिएंस ऑफ मार्केट। तो बीटा ए है पॉइंट फाइव, बीटा बी है पॉइंट एट और वेरिएंस ऑफ मार्केट है ये। हालांकि कोवेरियंस पहले ही निकाल लिया करो ज्यादा अच्छा, इस तरीके से भी कर सकते हैं, आंसर वही आएगा, आंसर में कोई चेंज नहीं आएगा, आंसर वही आएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव करें। A study by mutual fund has revealed the following data in respect of three security, standard deviation दिया और कोरिलेशन दे रखा है। कभी-कभी कोरिलेशन विथ मार्केट वो ऐसे भी लिखता है, ठीक, टेंशन मतलब सर ये क्या है, ये कोरिलेशन है। अब देखते हैं क्या क्या लिखा है। स्टैंडर्ड डेविएशन दिया और कोरिलेशन विथ मार्केट दिया है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया है पंद्रह परसेंट, ठीक है। मांग क्या रहा, सबसे पहले मांग रहा what is the sensitivity of return, मतलब सर मांगा जा रहा है बीटा, Beta of each stock with respect to the market. ठीक है सर, बीटा निकल सकता है क्या? कैसे निकलेगा सर? स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट दिया है और कोरिलेशन दिया, तो बीटा तो वैसे निकल जाएगा। तो बीटा निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। Yes, standard deviation of X, standard deviation of market और कोरिलेशन दिया तो ये निकल गया बीटा। तो ऐसे ही बीटा इसका भी निकल जाएगा, इसका भी निकल जाएगा, इसका, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। What are the covariance among the various stock, covariance भी निकल जाएगा, ए का बी के साथ, ए का सी के साथ और बी का सी के साथ। कैसे निकलेगा? बीटा ए निकाल लिया है, बीटा बी ये भी निकाल लिया और वेरिएंस ऑफ मार्केट। तो मेरे ख्याल से दो काम तो वैसे ही कर लोगे आप। यस, ये भी निकाल लिया बीटा और कोवेरियंस भी निकाल लिया। मुझे नहीं लगता कि इसमें दिक्कत आएगी। ठीक है सर, फर्स्ट हो गया, सेकंड भी हो गया। तीसरे में क्या मांग रहा है? तीसरे में क्या मांग रहा है? What would be the risk, risk किसका निकालना है? पोर्टफोलियो का। और तीनों सिक्योरिटी में पैसा कितना लगा रहा है? इक्वल। क्या किया जाए? दो तरीके, अनसिस्टमेटिक रिस्क क्योंकि हमने निकाला नहीं है तो हमको टोटल रिस्क तो पता है ना। हाँ सर, ये ना 20, 18 और 12, और हमें कोवेरियंस भी पता है तीनों का, तो सीधा बड़ा वाला फॉर्मूला लगाते हैं। Yes, standard deviation of A, B और सी। पहले ए का बी के साथ कोवेरियंस ऑलरेडी निकला हुआ है, फिर ए का सी के साथ कोवेरियंस ऑलरेडी निकला हुआ है, और फिर बी का सी के साथ कोवेरियंस निकला हुआ है, तो फाइनल आंसर आ गया ये। और स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा था तो 23.69%। ये क्या निकला सर? ये निकला है टोटल रिस्क। ठीक है, what is the beta of portfolio consisting of three, consisting of equal in equal investment is beta of portfolio. Beta निकाला था ना, जो बीटा निकाला उसका एवरेज कर दो, इक्वल है तो सिंपल है, डिवाइडेड बाय 3 कर लीजिए। तो ये निकाला बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। फिर क्या मांगा? बोले total risk of portfolio, sir already निकाले। बोले सिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो, वो भी निकाल सकते हो, और अनसिस्टमेटिक, इसमें से ये माइनस कर देंगे तो अनसिस्टमेटिक हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था, प्रैक्टिस के लिए अच्छा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 38, 38 पे आ जाए।
Question number 38, following the risk and return दो स्टॉक का। सर ये स्पेसिफिक याद रखो स्टैंडर्ड डेविएशन है, मतलब यार सर ये अनसिस्टमेटिक रिस्क हुआ, यस, और स्टैंडर्ड डेविएशन है, याद रखना स्टैंडर्ड डेविएशन। बीटा दिया, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया, मांग क्या रहा है? मांग रहा है मार्केट इंडेक्स एज ए स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब सर स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट भी दिया हुआ एंड आरएफ दिया है कितना, 6%। हमको निकालना स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन किसका निकालना, ए का और बी का। स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब क्या होगा सर, टोटल रिस्क निकालना है, ठीक है। क्या अनसिस्टमेटिक रिस्क दिया है? हाँ। क्या बीटा दिया है? यस। क्या स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट दिया है? यस। तो इससे निकलेगा सिस्टमेटिक और अनसिस्टमेटिक दिया तो ऐड कर देंगे, ठीक। या ए और बी का अलग अलग निकालना, तो सबसे पहले हमने क्या निकाला सर, हमने सबसे पहले निकाला systematic risk, beta square variance of market, और सिस्टमेटिक को किसमें ऐड कर देंगे, इसमें, अनसिस्टमेटिक में। तो ये क्या आ गया सर, ये आ गया टोटल रिस्क, और क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा तो स्क्वायर रूट किया तो ये आ गया मेरा टोटल रिस्क, सिंपल। और क्या मांगा था इसके अलावा, सपोज अ पोर्टफोलियो 25% पैसा लगा रहे हो ए में, 40% लगा रहे हो बी में, और 35% लगा रहे हो रिस्क फ्री में। What would be the expected return निकल जाएगा। और standard deviation of portfolio, expected return तो वेटेड एवरेज होगा। एक्सपेक्टेड रिटर्न 14 इंटू 0.25, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न आ गया, वो तो आराम से निकल जाओगे। Standard deviation of portfolio, weight of A square, weight of, और रिस्क फ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन तो जीरो होता है, तो उसको तो उड़ा ही दो। फिर ए का बी के साथ, बस ए का बी के साथ ही होना है, और वेरिएंस ऑफ मार्केट बस लगा लेना, तो आंसर आ जाएगा हमारा 26.2595 परसेंट, ठीक। क्वेश्चन नंबर 33 लास्ट क्वेश्चन होगा, फिर हमारा सिस्टमैटिक अनसिस्टमैटिक टोटल रिस्क मतलब सीएपीएम ही खत्म हो जाएगा सर। पढ़े तो लिखा mister Abhishek is interested in investing, कितना रुपए लगाना है, बोले 2 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है। For which he is considering following 3 alternative. पूरा की पूरा पैसा आप म्यूचुअल फंड एक्स में लगा दो, मतलब 100%।
हंड्रेड परसेंट किसमें लगा दीजिए? एक्स में लगा दीजिए। दूसरा, सारा की सारा पैसा वाई में लगा दीजिए, मतलब हंड्रेड परसेंट किसमें लगा दीजिए? बोले इन वाई लगा दीजिए। या तो दो लाख में कुछ पैसा एक्स में लगाइए, मतलब सिक्सटी परसेंट, और कुछ पैसा वाई में लगाइए, मतलब फोर्टी परसेंट। कुछ पैसा एक्स में, कुछ पैसा वाई। ठीक। Average annual return by mutual fund X, X से कमाई कितने की हो रही है? फिफ्टीन परसेंट, और वाई से कमाई कितने की हो रही है? Fourteen percent. R F दिया है दस परसेंट और आर एम दिया है बारह परसेंट, और कोवेरियंस मैट्रिक्स दे रखा है। सर कोवेरियंस मैट्रिक्स क्या होता है? कुछ नहीं, स्टैंडर्ड डेविएशन का स्टैंडर्ड डेविएशन से मल्टीप्लाई हो रहा होगा, मतलब x का x के साथ मल्टीप्लाई है, x का x के साथ मल्टीप्लाई किया तो 4.8 आ गया, मतलब सर म्यूचुअल x का x के साथ, यस सर इसका मतलब हम standard deviation of x square बोल सकते हैं, यस। X का y के साथ मल्टीप्लाई किया, मतलब standard deviation of x into standard deviation of y, हाँ ना यार, ठीक है सर। और सर ये क्या चीज है? मिक्स का मतलब क्या होता है? मिक्स का मतलब, मिक्स का मतलब मुझे ऐसा लगा था एक बार देखने में, मैं जब क्वेश्चन करा रहा था मुझे लगा मिक्स का मतलब पोर्टफोलियो होगा। मिक्स का मतलब पोर्टफोलियो नहीं है, मिक्स का मतलब है मार्केट, मार्केट पोर्टफोलियो मिक्स बोला है, ठीक है, इसका मतलब मार्केट। मतलब सर यहाँ ये किससे आया? ये आया स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स का मल्टीप्लाई किया हमने स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट से, ठीक। अच्छा सर ये एक्स का वाई के साथ, एक्स का वाई के साथ, तो सर ये तो ऑलरेडी निकला है, तो मैंने कहा ना कि ये एक ही होगा, ये मैट्रिक्स है ना, कोवेरियंस मैट्रिक्स, ठीक, ओके। चले एक्स का एक्स के साथ तो एक्स इंटू एक्स लिखूं, एक्स इंटू एक्स लिखूं या फिर वेरिएंस ऑफ लिखूं, कोई दिक्कत नहीं। You are required to calculate variance of return from X, Y और मार्केट। सर वेरिएंस मतलब, मतलब एक्स का एक्स के साथ उसको कोवेरियंस भी बोल सकते हैं। अगर मैं वेरिएंस की बात करूं तो एक्स का वेरिएंस है 4.8, वाई का वाई के साथ 4.25 और इसका इसके साथ 3.1। सीधा सीधा लिख सकता हूं देखकर। वेरिएंस मतलब क्या होता है यार, और कोवेरियंस मतलब क्या होता है? सर कोवेरियंस का मतलब मैं बता रहा हूं, कोवेरियंस का मतलब यहां आया कोवेरियंस, सर इसका मतलब standard deviation of X into standard deviation of X, और वेरिएंस मतलब स्टैंडर्ड, यही कोवेरियंस भी है और यही वेरिएंस भी है, पर बच्चे इस पे भी ऑब्जेक्शन दे देते हैं, तो वो मैंने करवा रखा है।
अब मैंने कहा चलो यार कोवेरियंस निकालना, टाइम पास है, जबरदस्त जबरदस्त टाइम पास है। तो मुझे कोरिलेशन एक्स एक्स, एक्स का एक्स के साथ क्या कोरिलेशन होगा, वन, एक्स बढ़ेगा तो एक्स बढ़ेगा, एक्स गिरेगा तो भाई एक्स का एक्स के साथ क्या कोरिलेशन होगा, वन ही तो होगा। और कोवेरियंस दिया है उसको covariance matrix sir covariance X का एक्स के साथ वो दिया है 4.8 और divided by standard deviation of market. पर मार्केट का तो market standard deviation of market तो तब होता जब स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट कब होता, जब हम एक्स का मार्केट के साथ निकालते हैं, हम तो एक्स का एक्स के साथ निकाल रहे हैं, तो standard deviation of X square, तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर 4.8 ही तो आएगा यार। ये सब टाइम पास, मैं आपको बता दिया, वेरिएंस मांगा है ना तो वेरिएंस ये आ गया, एक्स का ये, वाई का ये और मार्केट का ये, टाइम पास मत करना, ठीक है। आईसीएआई ने भी सीधा सीधा लिखा, उन्होंने ऐसा फॉर्मूला भी लगाया, ठीक है सर, ये हमको बात समझ में आ गई, बात खत्म। यस, दूसरे नंबर पे क्या मांगा है सर, दूसरे नंबर पे मांगा है पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना है। पोर्टफोलियो का रिटर्न निकल सकता है क्या सर, ये है ना पोर्टफोलियो, यस, पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना है, निकल जाएगा। पोर्टफोलियो का बीटा निकालना है, बीटा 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 बीटा, पहले इंडिविजुअल स्टॉक का बीटा निकालना पड़ेगा, फिर पोर्टफोलियो का बीटा निकाल लेंगे सर। पोर्टफोलियो का वेरिएंस निकालना पड़ेगा, पोर्टफोलियो का वेरिएंस, वेरिएंस मालूम है वो भी निकाल लेंगे, और पोर्टफोलियो का वेरिएंस निकला है तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकल ही जाएगा। तो देखिए कैसे किया, सबसे पहला काम एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, पंद्रह इंटू पॉइंट छः, चौदह इंटू पॉइंट इंटू है, इंटू पॉइंट फोर, तो ये आ गया फोर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है। फिर बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, बीटा ऑफ एक्स, तो कोवेरियंस एक्स और मार्केट और कोवेरियंस ऑफ एक्स और मार्केट कहाँ दिखाई दे रहा है सर, ये दिख रहा है, ये दे रहा है कोवेरियंस एक्स और मार्केट, ठीक है, कोवेरियंस एक्स और मार्केट, और नीचे आ गया वेरिएंस ऑफ मार्केट, है ना, हाँ अब ठीक है, वेरिएंस ऑफ मार्केट आ गया, वेरिएंस ऑफ मार्केट ही नीचे आता ना, और वेरिएंस ऑफ मार्केट कहाँ दिया है, वेरिएंस ऑफ मार्केट यहाँ दिया। आप इसको मैं ये समझाने की कोशिश कर, आप इसको ले मत लेना, मैं कह रहा हूँ एक्स का मार्केट के साथ कोवेरियंस है ये, ठीक है, इनटू कोरिलेशन एक्स और मार्केट के साथ साथ लगता है, ठीक है, इस पर मत जाना। आप कहोगे कि सर इसमें सर इनटू कोरिलेशन भी तो लगना चाहिए, मैं तो वो समझाने के लिए बता रहा था भाई, इसको गलत मत समझ लेना, ठीक है सर। तो यहाँ चले और यहाँ 3.37 और ये आ गया मार्केट का मार्केट के साथ।
तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा, एक्स का भी निकल जाएगा, वाई का भी निकल जाएगा और पोर्टफोलियो का बीटा तो निकल ही जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या मांगा था? इसके बाद expected return using CAPM, point number three पे पहुंच गए क्या? पोर्टफोलियो रिटर्न निकल गया, बीटा इंडिविजुअल का नहीं, पोर्ट, पोर्टफोलियो वेरिएंस नहीं निकाला यार मैंने, पोर्टफोलियो वेरिएंस और portfolio standard deviation, beta portfolio निकल गया, नहीं पोर्टफोलियो वेरिएंस, पोर्टफोलियो वेरिएंस और बीटा मेरे ख्याल से पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन। बच्चों प्लीज आप कॉपी में देख लेना क्योंकि इसमें बना नहीं है मेरे पास, पर एक बात समझो, समझो पोर्टफोलियो वेरिएंस निकाला जा सकता था क्या, ऐसे ही पूछ रहा हूं, पोर्टफोलियो वेरिएंस निकाला जा सकता था क्या, निकाले क्या sir? Standard deviation of X square मालूम है, वेट ऑफ एक्स स्क्वायर ठीक है, standard deviation of Y square, weight of Y square plus two into weight of A into weight of B into beta of A into beta of B into variance of market निकल जाएगा, और फिर इसको स्क्वायर रूट कर देना, हो जाएगा, हो जाएगा मेरे ख्याल से कर लोगे। यहाँ पूरा कंप्लीट क्वेश्चन नहीं है इसलिए दिक्कत हो रही है, वो आप देख लेना, कॉपी में देख लेना। ठीक, अब आगे चले, और पोर्टफोलियो का रिटर्न तो निकाल ही लिया था, एक्सपेक्टेड रिटर्न फिर से निकालना है, सिस्टमैटिक रिस्क निकालना और अनसिस्टमैटिक रिस्क निकालना, एंड शार्प रेशियो, ये वाला पार्ट मैं म्यूचुअल फंड में करवाऊंगा, शार्प रेशियो, ट्रेनर रेशियो और अल्फा वो बाद में करवाऊंगा। मांगा क्या expect return, systematic expect return किसके हिसाब से, सीएपीएम के हिसाब से, क्योंकि ये जो दिया वो हो सकता है सीएपीएम के हिसाब से ना हो। ठीक है सर, तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सीएपीएम के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल रहा हूँ, R F plus R F minus R F into beta, और बीटा एक्स का भी मालूम है, वाई का भी मालूम है, पोर्टफोलियो का भी मालूम है, तो ये सीएपीएम के हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल गया। और उसके बाद क्या निकालना, systematic risk of portfolio, individual भी निकाल दूंगा, पोर्टफोलियो का भी निकाल दूंगा। तो systematic risk of portfolio, systematic risk का फॉर्मूला बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, तो बीटा सबका मालूम है, वेरिएंस ऑफ मार्केट मालूम है, तो ये निकल गया सिस्टमैटिक रिस्क। और टोटल रिस्क आपका निकला हुआ है, टोटल रिस्क निकला हुआ है, ये टोटल रिस्क है standard deviation of X square, उसमें से माइनस कर दिया मैंने सिस्टमैटिक रिस्क, तो ये क्या निकल गया, अनसिस्टमैटिक रिस्क। और ये वाला क्वेश्चन कर लेना, ये क्वेश्चन अच्छा है, अगर लगेगा ना इसका डिटेल में वीडियो तो मैं आपको, अ, यूट्यूब में अपलोड भी कर दूंगा, ठीक है।
ठीक है। और जेंसन अल्फा है, और ये वाला जो पार्ट है ये मुझे म्यूचुअल फंड में करवाना, मैं यहाँ नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि ट्रेनर रेशियो, अल्फा और शार्प रेशियो ये हमको अच्छे से करवाना है, ठीक है। तो हमारा सीएपीएम खत्म हो गया। अब बचा क्या, कुछ क्वेश्चंस बचे हैं, उसके बाद आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी और रीबैल पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग। एक ब्रेक ले लेता हूँ दो मिनट का, आज तो खत्म करना, तीसरे पार्ट में खत्म करना ही है, बड़ी मुश्किल से एक आध घंटा लगेगा तो वो खत्म कर देंगे, ठीक है। ब्रेक है जी।